आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे सांख्यिकीय आंकड़ों को चित्रों के माध्यम से प्रदर्शित करने पर। हमें अक्सर समाचार पत्रों और पत्रिकाओं में चित्रों के माध्यम से सूचनाएँ दी जाती हैं। जैसे इस पत्रिका में, इस चित्र में भारत की जनसंख्या को उपलब्ध पेयजल के स्रोत के बारे में बताया गया है। इस चित्र में सूचना दी गई है कि भारत में कितने लोग कौन से ईंधन का प्रयोग करते हैं। आखिर आंकड़ों को चित्रों से प्रदर्शित करने की क्या आवश्यकता है? इसके क्या लाभ हैं? जब हम किसी भी उद्देश्य के लिए आंकड़े इकट्ठे करते हैं तो हमें ज़रूरत होती है आंकड़ों को ऐसे रूप में प्रदर्शित करने की, जिससे उन्हें आसानी से समझा जा सके, उनसे आसानी से सूचनाएँ प्राप्त की जा सके। संख्याओं और सारणियों से आंकड़ों को प्रदर्शित करने की अपेक्षा आंकड़ों का चित्रों से प्रदर्शन अधिक आकर्षक होता है, उन्हें समझना आसान होता है, उनसे सूचना प्राप्त करना ज़्यादा आसान होता है। आंकड़ों को चित्रों से प्रदर्शित करने की अनेक विधियाँ हैं। आइए सीखते हैं आंकड़ों को चित्रों से प्रदर्शित करने की कुछ विधियाँ, जिनमें से एक विधि आप सीख चुके हैं, जो है आंकड़ों को दंड आलेख से प्रदर्शित करना। इस तालिका में प्रदर्शित आंकड़े हैं एक प्राथमिक विद्यालय में छात्रों की संख्या के। कक्षा एक में छात्रों की संख्या है 40, कक्षा दो में छात्रों की संख्या है 48, कक्षा तीन में छात्रों की संख्या है बावन, कक्षा चार में छात्रों की संख्या है छियालीस और कक्षा पाँच में छात्रों की संख्या है अड़तीस। आइए देखते हैं इस तालिका में प्रदर्शित आंकड़ों को दंड आलेख से कैसे प्रदर्शित करते हैं। इस चित्र में हमने एक्स अक्ष पर लिया है कक्षाओं को और वाई अक्ष पर लिया है छात्रों की संख्या को। तालिका में कक्षा एक में छात्रों की संख्या थी 40। अतः हम कक्षा एक के छात्रों की संख्या को प्रदर्शित करने के लिए 40 की ऊंचाई तक का एक दंड इस चित्र में बना देते हैं। इसी प्रकार कक्षा दो में छात्रों की संख्या थी 48, अतः वाई अक्ष पर 48 की ऊंचाई का एक दंड हम कक्षा दो के लिए बना देते हैं। इसी प्रकार कक्षा तीन में छात्रों की संख्या थी बावन, तो हम वाई अक्ष पर बावन की ऊंचाई तक का एक दंड बना देते हैं। कक्षा चार के लिए छियालीस तक की ऊंचाई का और कक्षा पाँच में छात्रों की संख्या थी अड़तीस, तो वाई अक्ष पर अड़तीस की ऊंचाई तक का दंड आलेख हम बना देते हैं।
आइए आंकड़ों को चित्रों से प्रदर्शित करने की एक और विधि सीखते हैं। इस तालिका में कक्षा 10 के 50 छात्रों को गणित में मिले अंकों को दर्शाया गया है। 30 से 40 अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या है सात 40 से 50 की 10, 50 से 60 अंक प्राप्त करने वाले छात्र हैं 14, 60 से 70 अंक प्राप्त करने वाले छात्र हैं 12, 70 से 80 अंक प्राप्त करने वाले हैं छात्र 5 और 80 से 90 अंक प्रदर्शित करने वाले छात्रों की संख्या है दो। ये आंकड़े हैं वर्गीकृत आंकड़ों की बारंबारता सारणी के रूप में। आइए इन आंकड़ों को चित्र से प्रदर्शित करते हैं। इस चित्र में हमने x अक्ष पर लिया है अंकों को और y अक्ष पर लिया है बारंबारता को, जो यहाँ पर छात्रों की संख्या है। तालिका में 30 से 40 अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या थी सात। अतः हम 30 से 40 तक की चौड़ाई लेकर और छात्रों की संख्या अर्थात बारंबारता जो दी हुई है सात तक की ऊंचाई लेकर एक आयत बना देते हैं। यह आयत प्रदर्शित करता है 30 से 40 तक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या को। ऐसे ही 40 से 50 तक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या को हम प्रदर्शित करते हैं। 40 से 50 की चौड़ाई लेकर और y अक्ष पर 10 ऊंचाई लेकर हम एक आयत बनाते हैं। यह दूसरा आयत प्रदर्शित करता है कि 40 से 50 अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या 10 है। इसी प्रकार हम प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए उसकी संबंधित बारंबारता की ऊंचाई लेकर विभिन्न आयतों को बना देते हैं और यह चित्र हमें इस रूप में प्राप्त होता है। इस चित्र को हम कहते हैं आयत चित्र। आयत चित्र में आयत का क्षेत्रफल उस वर्ग अंतराल की बारंबारता को प्रदर्शित करता है। यहाँ क्योंकि प्रत्येक वर्ग अंतराल की चौड़ाई बराबर है, अतः आयत की ऊंचाई वर्ग की बारंबारता के समानुपाती होती है। इस चित्र में प्रथम वर्ग अंतराल है 30 से 40 और हमारा आयत चित्र भी 30 से ही शुरू होता है। अगर प्रथम वर्ग अंतराल शुरू हो 70 से, तब इस चित्र में 0 से 70 तक का स्थान खाली रहेगा। यह स्थान खाली ना रहे, हम इसको प्रयोग कर सकें, इसके लिए हम 0 से थोड़ा आगे एक कटाव बना देते हैं।
और इससे थोड़ा सा आगे से हमारे वर्ग अंतराल जहाँ से भी शुरू हों, जैसे ये शुरू थे 30 से 40 वाले वर्ग अंतराल से, और हम यहीं से इन आंकड़ों का आयत चित्र बना देते हैं। इस आयत चित्र में प्रथम वर्ग अंतराल है 30 से 40 और इसका मध्य बिंदु है 35। इस प्रथम आयत की ऊपरी भुजा के मध्य बिंदु अर्थात 35 को हम यहाँ पर बना देते हैं। इसी प्रकार दूसरे वर्ग अंतराल 40 से 50 के मध्य बिंदु को हम इसकी ऊपरी भुजा पर 50 से 60 के वर्ग अंतराल को इसकी ऊपरी भुजा के मध्य बिंदु को 60 से 70 के वर्ग अंतराल की मध्य बिंदु को 70 से 80 का मध्य बिंदु पिछहत्तर, 80 से 90 का मध्य बिंदु पिचासी। अब हम इन सभी मध्य बिंदुओं को मिला देते हैं। यह आकृति अभी यहाँ पर खुली है। इस आकृति को बंद करने के लिए हम 30 से पहले एक काल्पनिक वर्ग अंतराल लेकर उसका मध्य बिंदु बनाते हैं और इस मध्य बिंदु को प्रथम वर्ग अंतराल के मध्य बिंदु से मिला देते हैं। इसी प्रकार अंतिम वर्ग अंतराल 90 से 100 का मध्य बिंदु बनाकर हम इसे अंतिम वर्ग अंतराल के मध्य बिंदु से मिला देते हैं और यह आकृति हमें प्राप्त होती है एक बहुभुज। इस आकृति को हम बारंबारता बहुभुज कहते हैं। आइए एक तालिका और देखें। इस तालिका में प्रदर्शित है श्रमिकों की दैनिक आय के आंकड़े। पहले स्तंभ में प्रदर्शित है दैनिक आय और दूसरे स्तंभ में है श्रमिकों की संख्या। एक से पचास तक दैनिक आय वाले श्रमिकों की संख्या है पाँच, इक्यावन से सौ तक दैनिक आय के श्रमिकों की संख्या है बारह। इसमें हम देख रहे हैं प्रथम वर्ग अंतराल समाप्त हो रहा है पचास पर, परंतु दूसरा वर्ग अंतराल पचास से शुरू नहीं हो रहा है, यह शुरू हो रहा है इक्यावन से। अर्थात प्रथम वर्ग अंतराल की समाप्ति और दूसरे वर्ग अंतराल की शुरुआत में एक रिक्ति है।
ऐसे आंकड़ों का आयत चित्र से प्रदर्शन करने के लिए पहले हम इन वर्ग अंतरालों को सतत वर्ग अंतराल में बदलते हैं। हम देख रहे हैं 50 और इक्यावन का अंतर हमारे पास है एक, और इस अंतर के आधे अर्थात दशमलव पाँच को हम प्रत्येक वर्ग अंतराल की निम्न सीमा में से घटा देते हैं और ऊपरी सीमा में जोड़ देते हैं। परिवर्तित रूप में प्रथम वर्ग अंतराल हमें प्राप्त होता है एक में से दशमलव पाँच घटाने पर हमें मिलता है शून्य दशमलव पाँच से पचास में दशमलव पाँच जोड़ने पर पचास दशमलव पाँच। इसी प्रकार दूसरा वर्ग अंतराल हमें प्राप्त होता है इक्यावन में से दशमलव पाँच घटाने पर पचास दशमलव पाँच और सौ में दशमलव पाँच जोड़ने पर हमें मिलता है सौ दशमलव पाँच। इसी प्रकार एक सौ एक में से दशमलव पाँच घटाएँ तो हमें मिलता है सौ दशमलव पाँच और एक सौ पचास में दशमलव पाँच जोड़ें तो हमें मिलता है एक सौ पचास दशमलव पाँच। अंतिम वर्ग अंतराल है एक सौ इक्यावन से दो सौ। एक सौ इक्यावन में से दशमलव पाँच घटाएँ तो हमें मिलता है एक सौ पचास दशमलव पाँच और ऊपरी सीमा 200 में दशमलव पाँच जोड़ने पर हमें मिलता है दो सौ दशमलव पाँच। और अब क्योंकि ये वर्ग अंतराल सतत वर्ग अंतरालों में परिवर्तित हो चुके हैं, अभी सीखी प्रक्रिया के अनुसार हम इन आंकड़ों का आयत चित्र बना देते हैं। आइए अब एक और विधि से आंकड़ों को चित्रों से प्रदर्शित करना सीखते हैं। इस तालिका में प्रदर्शित हैं एक व्यक्ति के मासिक खर्च के आंकड़े। प्रथम स्तंभ में है मद का विवरण और दूसरे स्तंभ में प्रदर्शित किया गया है खर्च को। कपड़ों पर खर्च है छः सौ रुपये, भोजन पर खर्च है दो हज़ार रुपये, मकान किराए पर खर्च है एक हज़ार दो सौ रुपये, शिक्षा पर खर्च है चार सौ रुपये और विविध खर्च हैं तीन हज़ार रुपये। इस प्रकार इस व्यक्ति का कुल मासिक खर्च दिया गया है सात हज़ार दो सौ रुपये। इन आंकड़ों को हम दंड आलेख से भी प्रदर्शित कर सकते हैं, परंतु इनको प्रदर्शित करने की एक अन्य अच्छी विधि है इन्हें एक वृत्तीय चित्र में प्रदर्शित करना। आइए सीखते हैं इन आंकड़ों को वृत्तीय चित्र में प्रदर्शित करना।
वृत्तीय चित्र में हम प्रत्येक आंकड़े को वृत्त के त्रिज्या खंड से प्रदर्शित करेंगे। हम जानते हैं वृत्त का केंद्रीय कोण है 360 अंश और हम प्रत्येक मद में हुए खर्च को वृत्त के केंद्र पर बनने वाले कोण में परिवर्तित करेंगे। आइए देखते हैं कैसे। कपड़ों पर खर्च है छः सौ रुपये। इस व्यक्ति का कुल खर्च है सात हज़ार दो सौ रुपये। छः सौ रुपये सात हज़ार दो सौ रुपये का कितना भाग होंगे? छः सौ बटे बहत्तर सौ। और इस भाग को कोण में बदलने के लिए हम इसे गुणा कर देते हैं तीन सौ साठ से। हमें कोण प्राप्त होता है तीस अंश। इसी प्रकार भोजन पर खर्च है दो हज़ार रुपये। दो हज़ार रुपये सात हज़ार दो सौ का कितना भाग होंगे? दो हज़ार बटे सात हज़ार दो सौ। और इसे कोण में बदलने के लिए हम इसे गुणा कर देते हैं 360 से और हमें कोण प्राप्त होता है 100 अंश। इसी प्रकार हम अन्य मदों पर हुए खर्च को भी कोण में बदल लेते हैं। कोणों में परिवर्तित करने के बाद हमें यह तालिका मिलती है। 600 रुपये को हमने कोण में बदला था तो हमें कोण मिला था 30 अंश। 2000 रुपये को कोण में बदला था तो कोण मिला था 100 अंश। 1200 रुपये को कोण में बदलें तो कोण मिलेगा 60 अंश। 400 रुपये को कोण में बदलें तो कोण प्राप्त होता है 20 अंश। और 3000 रुपये को कोण में बदलें तो कोण प्राप्त होता है 150 अंश। यहाँ पर हम इन सभी कोणों का योग भी निकाल लेते हैं और यह हमेशा होना चाहिए 360 अंश। आइए अब इन सभी कोणों को वृत्त में दिखाएँ। यह 30 अंश के कोण का हिस्सा प्रदर्शित करता है कपड़ों पर हुए खर्च को। इसी प्रकार भोजन पर हुआ खर्च था दो हज़ार रुपये। इसको चित्र में प्रदर्शित करने के लिए कोण बनाते हैं 100 अंश।
और इसी प्रकार हम प्रत्येक मद में हुए खर्च को वृत्त के अलग-अलग हिस्सों से प्रदर्शित करते हैं। और यह चित्र हमें इस रूप में प्राप्त होता है। कपड़े पर हुए खर्च को प्रदर्शित किया गया है इस त्रिज्यखंड से और यह त्रिज्यखंड प्रदर्शित करता है भोजन पर हुए खर्च को। यह त्रिज्यखंड प्रदर्शित करता है मकान किराए को, शिक्षा पर हुए खर्च को इस त्रिज्यखंड से। यह त्रिज्यखंड प्रदर्शित करता है विविध खर्चों को। इस वृत्तीय चित्र को हम कहते हैं पाई चार्ट। पाई एक प्रकार का गोल केक होता है और जब उसे अलग-अलग हिस्सों में काटा जाता है तो उसके हिस्से भी ऐसे ही होते हैं जैसे पाई चार्ट के अलग-अलग त्रिज्यखंड, और इसीलिए इस चित्र को हम पाई चार्ट कहते हैं। आइए अब सीखते हैं किसी दिए हुए पाई चार्ट से सूचनाओं को प्राप्त करना और उसे समझना। इस पाई चार्ट में प्रदर्शित किया गया है एक मकान की मरम्मत के खर्च को, जिसमें यह हिस्सा प्रदर्शित करता है सीमेंट पर आए खर्च को, यह हिस्सा प्रदर्शित करता है ईंट पर आए खर्च को, यह हिस्सा प्रदर्शित करता है लोहे पर आए खर्च को, यह हिस्सा प्रदर्शित करता है मजदूरी पर आए खर्च को और यह हिस्सा प्रदर्शित करता है लकड़ी पर आए खर्च को। हम इस पाई चार्ट से क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं, आइए देखते हैं। हम देख रहे हैं कि लकड़ी और मजदूरी पर खर्च में अंतर बहुत अधिक नहीं है, वहीं लोहे और मजदूरी पर आया खर्च में बहुत अधिक अंतर है। लेकिन अगर इस पाई चार्ट में विभिन्न खर्चों को कोणों से प्रदर्शित किया गया हो और हमें कुल खर्च भी पता हो तो हम प्रत्येक मद पर आए खर्च को निकाल सकते हैं। जैसे लकड़ी पर आए खर्च को प्रदर्शित किया गया है 90 अंश के कोण से। 90 अंश 360 अंश का कितना भाग होगा? 90 बटे 360 और कुल खर्च है पाँच हज़ार चार सौ रुपये। और लकड़ी पर आए खर्च की गणना के लिए हम इसे 5400 से गुणा कर देते हैं और यह हमें मिलता है एक हज़ार तीन सौ पचास रुपये।
इसी प्रकार हम अन्य मदों पर आए हुए खर्च की गणना भी आसानी से कर सकते हैं। आज के कार्यक्रम में हमने सीखा विभिन्न आंकड़ों को भिन्न भिन्न विधियों से चित्रों के माध्यम से प्रदर्शित करना। और अगर आंकड़े चित्रों से प्रदर्शित हैं तो उन्हें समझना और उनसे सूचना प्राप्त करना। अब आप अपनी पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों को हल करें और अपनी समस्याओं पर अपने अध्यापक से विचार विमर्श करें और हमें लिखें।